यमुनानगर के ऐतिहासिक कपाल मोचन तीर्थ में लाखों श्रद्धालुओं ने कार्तिक पूर्णिमा के लिए आधी रात को ही पवित्र स्नान कर दीपदान शुरू कर दिया और मन्नतें मांगी। इस दौरान पहले मांगी गई मन्नतों के पूर्ण होने पर पूजा अर्चना की गई। इस बार श्रद्धालुओं ने रात्रि के समय तीनों सरोवरों के किनारों पर दीपदान किया और पूजा अर्चना की। वहीं कपाल मोचन मेले की परंपरा है कि पूर्ण स्नान तक जहां अन्य प्रदेशों के श्रद्धालु मेला स्थल पर पहुंचकर पंच स्नान करते हैं, वहीं पूर्ण स्नान के बाद मेला संपन्न होने पर स्थानीय श्रद्धालु मेले में तीनों सरोवरों में स्नान कर पूजा अर्चना करते हैं। यमुनानगर के कपाल मोचन तीर्थ सरोवरों के तटों पर कार्तिक पूर्णिमा के मौके पर पवित्र स्नान और पूजा अर्चना करने के लिए अनुमान के मुताबिक छह लाख से अधिक तीर्थ यात्री हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ और हिमाचल प्रदेश राज्यों से पहुंच गए हैं। क्षेत्र में ठंड काफी बढ़ गई है और शुक्रवार को दिन भर कोहरा छाया रहा। आपको बता दें कि यहाँ पर तीन सरोवर हैं, सूरजकुंड सरोवर, ऋणमोचन सरोवर और कपाल मोचन तीर्थ सरोवर। श्रद्धालु तीनों सरोवरों में पवित्र स्नान और पूजा अर्चना करते हैं।